नमस्कार दोस्तों, वैसे तो हमें बचपन से ही ये पढ़ाया और सिखाया जाता है कि पेड़ पौधे हमारा जीवन है, पेड़ पौधे हमारे जीवन का आधार हैं, पेड़ पौधे हमें वायु देते हैं और उस वायु से हमें हमारी जो आयु है वो बढ़ती है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि हर व्यक्ति को इस बात का ज्ञान है, हर व्यक्ति को इस बात की समझ है कि बिना पेड़ पौधों के हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, बिना पेड़ पौधों के हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर भी यार लोग अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए क्यों जंगलों के पीछे पड़े हुए हैं, क्यों प्रकृति के पीछे पड़े हुए हैं, क्यों पशु पक्षियों के पीछे पड़े हुए हैं, क्यों नहीं वो बात समझ पाते कि आपके इस व्यवहार से कितना नुकसान इस समाज को आने वाले समय में उठाना पड़ेगा, इस राष्ट्र को आने वाले समय में उठाना पड़ेगा। ईश्वर ने हमें कोई कमी कहीं नहीं छोड़ी है, लेकिन ये हम इंसानों की नालायकी है कि हम अपनी कुबुद्धि का इस्तेमाल करते हुए उस हर उस चीज़ का जो हमें ईश्वर ने बख्शीश में दी, हम उसका नाश कर रहे हैं और इसकी भरपाई आने वाली पीढ़ी को करनी होगी। और एक बात ध्यान रखना दोस्तों कि आने वाली पीढ़ी कभी हमारी पीढ़ी को माफ़ नहीं करेगी, हमारे कृत्य को माफ़ नहीं करेगी और हमेशा अपने पूर्वजों को और बुज़ुर्गों को बड़ी नकारात्मक दृष्टि से देखेगी। अभी मैं आपको एक दृश्य दिखाऊंगा। मैं यहाँ देख रहा था कि किस तरह से जंगल सुलग रहे हैं, किस तरह से जंगल जल रहे हैं और सोचो कितना नुकसान इन जंगलों में इस आग के माध्यम से हुआ होगा। आप सोचो कि कितने ही पशु पक्षी जिंदा जल गए होंगे, कितने पशु पक्षियों के घर जल गए होंगे, कितने पशु पक्षी बेघर हो चुके होंगे और कितने ही पेड़ पौधे जलकर राख हो चुके होंगे। अभी देखना एक दृश्य जो मैं आपको अभी दिखाने जा रहा हूँ। साथियों, ये धुएं की उठती हुई लपटें इंसान की क्रूरता का प्रतीक है। ये जलता और सुलगता हुआ जंगल, ये बंजर भूमि यह दर्शा रही है कि इंसान कितना क्रूर हो चुका है। और जिस भी व्यक्ति ने ये कृत्य किया है और जिस भी इंसान ने ये काम किया है, मैं उसके लिए सिर्फ एक ही शब्द कहूँगा कि शर्म करो। अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए क्यों आप लोग प्रकृति से छेड़खानी कर रहे हैं? अपने व्यक्तिगत हितों के लिए क्यों आप प्रकृति को जला रहे हैं? साथियों, मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि बिना प्रकृति के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। इसलिए साथियों, मैं एक ही निवेदन करूंगा आप सभी से कि अगर आपको किसी भी तरह से अगर ये कंफर्म होता है कि किस व्यक्ति ने जंगल में आग लगाई है, जंगल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, तो प्लीज़ आप संबंधित विभाग को उसकी शिकायत करें और खुले मन से उस बंदे के विरोध में न्यायपालिका तक जाएं और उस अपराधी को दंडित करवा कर ही हटें, क्योंकि जब तक हमारा समाज ऐसे उद्दंडी लोगों के खिलाफ खड़ा नहीं होगा तो इस तरह के कृत्य समाज में होते रहेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, इसी उम्मीद के साथ कि सभी साथी लोग जो हैं वो इस तरह के गलत कृत्य में अपना सहयोग ना देते हुए इसके खिलाफ खड़े होंगे और प्रकृति की रक्षा करेंगे, क्योंकि प्रकृति है तभी जीवन है। इस बात को हमें हमेशा याद रखना है। तो इजाज़त देंगे अपने दोस्त Yashpal Chandel को। जय हिंद।